एपिसोड स्टार्ट होता है इनोरी यूजुरिया नाम की एक लड़की से, जो GHQ बिल्डिंग से एक की को चुराकर भाग रही होती है। एक वॉइड जीनोम कुछ एंडलेव इनोरी के पीछे पड़े होते हैं, उससे वो की वापस लेने के लिए। एंडलेव आप एक तरह का ह्यूमनॉइड वॉर मशीन समझो। इनोरी के पास एक छोटा सा रोबोट ड्रोइड होता है, वो उस रोबोट ड्रोइड को की दे देती है। एक एंडलेव बहुत तेजी से इनोरी की तरफ बढ़ता है उसको मारने के लिए, बट सडनली ISA शिनोमी उस एंडलेव वॉर मशीन को रोकती है, बट फिर भी वो एंडलेव वॉर मशीन मिसाइल फायर कर देता है। एक्सप्लोजन की वजह से इनोरी पुल से पानी में गिर जाती है। अगले सीन में ट्रेन में एक लड़की एक लड़के को मॉर्निंग ग्रीटिंग करके उसकी शक्ल को देखकर कहती है, क्या तुम कल सोए नहीं थे? तुम मरे हुए लग रहे हो। क्या तुम कल गेम खेल रहे थे या कुछ और? वो फोन में कुछ पढ़ रहा होता है। जैसे ही वो लड़की उससे पूछती है तुम क्या पढ़ रहे हो, वो कहता है कुछ नहीं। वो लड़की कहती है ठीक है मत बताओ। वहाँ पर मिलिट्री टैंक तैनात होते हैं। वो लड़का कहता है आज ये कुछ ज्यादा है। वो लड़की बताती है कुछ टेररिस्ट ने ओडाइबा के वार्ड 24 में अटैक किया था। उसके बाद ये लड़का जिसका नाम शू है अपने स्कूल में होता है। दो लड़के इसके पास आकर कहते हैं शू सुनो। शू उनकी बात सुनने से पहले ही कहता है वीडियो अभी रेडी नहीं है कंपटीशन के लिए, जबकि वो लड़का कुछ और बात करने के लिए उसके पास आया होता है। इसलिए वो लड़का बहुत गुस्सा हो जाता है शू से। उसके साथ वाला लड़का उससे कहता है रहने दे अभी, शायद शू का बात करने का मन नहीं अभी। इससे पता चलता है कि शू सोशल लाइफ में कुछ खास नहीं होता और यही बात ये लड़की भी कहती है शू से जो उसके साथ ट्रेन में थी। बट शू कहता है मैं अपना बेस्ट दे रहा हूँ अपने आप को सोशलाइज्ड रहने के लिए। स्कूल के बाद शू अपने आप से कहता है क्या मैं रियली में इतना डेंस हूँ? उसको नहीं पता होता कि दूसरों से कैसे बात करनी है, कैसे बिहेव करना है, क्या कहना है। उसका माइंड बाकी सबसे अलग ही सोचता है। वो अपनी एंजाइटी छिपाता है और हमेशा एग्री करता है जो बाकी के लोग कहते हैं। इसी तरह से उसने दो लोगों से अपनी क्वासी फ्रेंडशिप की थी। क्वासी मीन्स इनकम्प्लीट। शू सत्रह साल का है। वो Japan में गवर्नमेंट की GHQ ऑर्गेनाइजेशन के सख्त रूल के साथ रह रहा है। आज से दस साल पहले Japan में एक पेंडेमिक, एक महामारी फैल गई थी और जब से लेके आज तक Japan फॉरेन एड पर डिपेंडेंट है। ये नेशन क्वासी इंडिपेंडेंट है, मतलब इनकम्प्लीट इंडिपेंडेंट। नाम के लिए इंडिपेंडेंट कंट्री है, बट सभी चीज GHQ ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग तानाशाह चल रहा। किसी भी सिटीजन के पास इतनी पावर नहीं कि वो अपनी फैमिली मेंबर एंड जो उनके लिए इम्पोर्टेंट लोग हैं उनको बचा सके। हमको GHQ की बात को ऐसे ही कब तक एक्सेप्ट करता रहना पड़ेगा? क्या हम कुछ नहीं कर सकते? ये बोलते हुए शू अपने वेयर हाउस स्टूडियो में जा रहा होता है और जैसे ही वो अंदर जाता है उसको एक सुंदर लड़की गाना गाते हुए दिखती है एंड शू उसको देखकर चौंक जाता है। वाओ कितनी प्रेटी लड़की है, कितनी सुंदर है। शू का पैर कैन पर लगता है और उसकी आवाज से एक छोटा सा रोबोट ड्रोइड शू को गिरा देता है। शू कहता है मेरा इंटेंशन तुमको छुप छुप के देखना नहीं था। वो लड़की टेबल के नीचे छुपने की कोशिश करती है और गलती से एक मॉनिटर स्टार्ट कर देती है।
उस लड़की को वो बहुत पसंद आता है। ये शू ने वीडियो बनाई होती है। शू उस लड़की को अपना लंच खाने को देता है क्योंकि वो बहुत भूखी होती है। वो लड़की फिर से अपनी मधुर आवाज में गाना गाने लगती है। शू उससे कहता है तुम तो इनोरी हो ना, ईगोइस्ट की एक बेहतरीन सिंगर, तो तुम यहाँ क्या कर रही हो, तुमको ये चोट कैसे लगी? वो कहती है मेरे को ये गाय तक पहुंचाना है। एंड वो उसको कहती है इसे लेने की कोशिश करो। शू अपना नाम बताता है उसको और वो कहती है तुमको एटलीस्ट ट्राई तो करना ही चाहिए, जब तक तुम ट्राई नहीं करोगे तुम अपनी लाइफ में कुछ नहीं कर पाओगे, तो इसको लेने की कोशिश करो, क्या तुम डर रहे हो? शू ट्राई करता है बट उसको कुछ दिखाई देता है और वो हैरान, ये क्या था, अभी क्या हुआ, वो सब मुझे कैसे दिखा। उसी टाइम GHQ मिलिट्री वहाँ आ जाती है। इनोरी वहाँ से भागने की कोशिश करती है बट वो लोग उसको पकड़ लेते हैं। शू कहता है ये लड़की बैडली इंजर्ड है, तो उनका हेड कहता है ये एक क्रिमिनल है और अगर तुम इसको बचाने की कोशिश करोगे हम तुमको भी इसका साथी कहकर जेल में डाल देंगे। तो शू की फट जाती है जैसे ही वो लोग उस पर बंदूक टांगते हैं और वो लोग इनोरी को वहां से ले जाते हैं। शू रोते हुए कहता है मनी मन में मैं कितना पैथेटिक हूँ, मेरे को राहत मिली मिलिट्री के यहाँ से जाने से क्योंकि मैं डेंजर में नहीं हूँ। मैंने उसको बचाने की कोशिश क्यों नहीं करी, मैं उसको लेना चाहता था, मैं उसके क्लोज आना चाहता था, मैं उसके हाथ को टच करना चाहता था। शू भूल जा सब कुछ, कुछ दिन में सब कुछ दोबारा नॉर्मल सा हो जाएगा। उसी टाइम रोबोट ड्रॉइड शू को एक लोकेशन दिखाता है जहां पर इनोरी ने कहा था मैं इसको गाय तक पहुंचाना चाहती हूँ। शू अपने आप को और हेट ना करे इसलिए वो रोबोट ड्रॉइड के पास जो की है उसको गाय तक पहुंचाने के लिए निकल जाता है। अगले सीन में गवर्नमेंट की जो ऑर्गेनाइजेशन होती है उनका लीडर कहता है जो भी तुम कर रहे हो अगर वो महामारी से लड़ने के लिए नहीं है तो मैं इसको अलाउ नहीं करूंगा। वो वर्ल्ड जीनोम के बारे में भी बात करते हैं जो कि कितना पावरफुल एंड डेंजरस है एंड वो कौन से एक्शन लेते हैं जिससे अननेसेसरी वायलेंस होता है। इन सब के बारे में हमको अगले एपिसोड में पता चल जाएगा। GHQ का एक हेड मेंबर इनोरी से बातचीत करते हुए पूछता है कि वर्ल्ड जीनोम कहाँ छुपाया है और उसको धमकी भी देता है कि हमारे पास अथॉरिटी है कि हम किसी भी इन्फेक्टेड लोग को बिना वार्निंग दिए मार सकते हैं। बट इनोरी अपना मुंह नहीं खोलती। वो बंदा जिस एरिया में अपना मिशन ऑपरेट कर रहे थे उस पूरे एरिया को इन्फेक्टेड घोषित कर देता है वर्ल्ड जीनोम को ढूंढने के लिए। शू उस लोकेशन पर पहुंच जाता है। वहां कुछ लोग शू को घेर लेते हैं और कहते हैं ये राइस कुकर दे दे चुपचाप। शू मना करता है कि ये राइस कुकर नहीं है, ये मेरा नहीं है, मैं इसको नहीं दे सकता। तो उनमें से एक बंदा शू को मारने लगता है बट शू को बचाने के लिए एक हीरो आता है। लाइट्स ऑन होती है, पूरे एरिया में कई सारे लोग बंदूक टांग के खड़े होते हैं। उसका नाम होता है गाय। वो सबको मार के भगा देता है। एक लड़की शू से वो रोबोट ड्रॉइड ले लेती है बहुत ही एटीट्यूड में और वो उसको यहाँ से जाने को बोलती है। गाय शू से कहता है you abandoned Inori. GHQ पूरे एरिया में मल्टीपल स्केल पर अटैक करते हैं, जो भी दिखाई देता है उन सबको मारने लगते हैं। उस एरिया के सारे सिटीजन को मार दिया जाता है ताकि वो वर्ल्ड जीनोम को ढूंढ सके। गाय का Funeral Parlor ग्रुप उनसे फाइट करने लग जाता है। गाय शू से कहता है जाओ और इस बार इनोरी को बचा लेना। शू भागते भागते इनोरी को ढूंढने निकल जाता है।
इनोरी को मौका मिलते ही वो उस गाड़ी से बाहर निकलती है जहां उसको कैद करके रखा हुआ था, बट वॉर मशीन उस पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ती है। वो इनोरी पर अटैक करता, शू आकर इनोरी को बचा लेता है। एंड then जब शू की आंख ओपन होती है वो अपने आप को एक डिफरेंट वर्ल्ड में पाता है। इनोरी उससे कहती है ये है Guilty Crown की पावर जो तुम फील कर पा रहे हो, ये तब रिलीज होती है जब दो लोगों के हार्ट्स मिलते हैं। इस पावर को यूज करो शू, मेरे को यूज करो। एंड then शू इनोरी के चमकते गले में हाथ डालकर एक स्वॉर्ड सी निकालता है। शू में बहुत पावर आ जाती है और पल झपकते ही सारे एंडले वॉर मशीन को डिस्ट्रॉय कर देता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, और अगर आपको इसका नेक्स्ट एपिसोड देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही ढेर सारे Anime को देखने के लिए।